सो गाइस, यहाँ पे मैं आपको फिर से एक क्वेश्चन लेके आई हूँ, ठीक है। ये आपका सीक्वेंस में लगाने को है और ये आपका अकाउंट्स का ही क्वेश्चन है जो आपको दिसंबर 2012 में पूछा गया है, ठीक है। देख के तो आप लोग सोचोगे कि ये मैंने एज इट इज़ उतार दिया है, सॉल्व किया ही नहीं है, but let me inform you, ये आपका क्वेश्चन यहाँ से लेकर यहाँ तक है जिसमें आपको ये डिसोल्यूशन ऑफ फर्म से रिलेटेड है। तो सबसे पहले आपको इसको सीक्वेंस में लगाना है। तो सबसे पहले बताऊंगी आपको कि ये ऑलरेडी सीक्वेंस में लगा हुआ है, मीन्स एनटीए ने ऑलरेडी इसको सीक्वेंस में लगा के दिया था और आपको चार ऑप्शंस दिया था, तो इसको आप अपने नोट्स में मेंटेन कर लेना। सबसे पहले हम लोग सिक्योर्ड क्रेडिटर्स को ये करते हैं, फिर अनसिक्योर्ड क्रेडिटर्स को देखते हैं। उसके बाद जिन्होंने भी partners who have granted loans, उसके बाद partner who have contributed over and above profit sharing ratio. तो ये इसका टोटल आंसर है। मतलब सबसे पहले मीन्स यही होगा, then this one, then this one, तो फिर ये वाला, ठीक है। तो ये सब आंसर आप अपने नोट्स में भी मेंटेन कर सकते हो, ठीक है, देख सकते हो। Secure creditors, unsecured creditors, partner who have granted loans, उसके बाद partner who have contributed over and above profit sharing ratio. तो ये pyqs है, तो अगर आपको आता है तो अच्छी बात है, नहीं तो अपने नोट्स में मेंटेन कर सकते हो, ठीक है। Thank you so much for watching.